Hello everyone, I am Lokesh and welcome back to the channel. जैसा कि दोस्तों आज सुबह मैंने एक वीडियो पोस्ट की थी InfyTQ final round से रिलेटेड, जिसमें most asked exam related queries पे हमने बात करी थी। तो यह हमारा Last-Part है जिसमें हम कुछ और queries डिस्कस करेंगे जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप सभी को जानना। इसी के साथ साथ एक और इंपॉर्टेंट अपडेट है जो कि मैंने अभी टेलीग्राम पे पोस्ट किया है, वो ये है कि हैक विद इन्फी infosys टीम की तरफ से एक सेशन कंडक्ट करवाया जा रहा है 20 अप्रैल को शाम को 5 से 6 बजे तक। आप सभी को वो सेशन ज्वाइन करना चाहिए। उससे वो सेशन एक ऑनलाइन सेशन रहेगा जो कि लिंक्डइन की तरफ से होस्ट होगा। इसी के साथ साथ मैं आपको बताना चाहता हूँ वो सेशन में आपको सब बेनिफिट्स पता चलेंगे कि हैक विद इन्फी के क्या है। तो वो सेशन आपको जरूर ज्वाइन करना है। आपको मेल भी आ रहे होंगे, काफ़ी सारे कैंडिडेट्स को मेल रिसीव हो चुका है। अब बढ़ते हैं इस वीडियो की तरफ और हमारे 5 पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट है कि Final round का रिजल्ट क्या सेम डे पे आता है, इसी के साथ साथ इंटरव्यू कब होंगे रिजल्ट्स के बाद, कट ऑफ क्या है Final round का, coding MCQ, webcam examination guideline, important suggestion और आप सभी के लिए गुड न्यूज़ है फ्रेशर्स बैच के लिए, 2022 बैच के लिए और फ्रेशर्स बैच के लिए। तो बिना देरी करे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट पॉइंट ये है कि रिजल्ट कभी भी सेम डे में नहीं आता है। और एक बात मैं आपको बताना चाहता हूँ, हमें पता है कि हैक विद इन्फी की डेट 5, 7 और 9 मई है, ठीक है दोस्तों। तो एडवांटेज राउंड जो है, एडवांटेज राउंड मान लीजिए आप, अ, जो Final round क्लियर कर लेते हैं, उसके बाद आपको सिस्टम्स इंजीनियर जो बिहेवियरल इंटरव्यू होगा सिस्टम्स इंजीनियर रोल के लिए, उसको आप क्लियर करेंगे, उसके बाद आपको एडवांटेज राउंड में बैठने का मौका मिलेगा। इसी के साथ साथ एडवांटेज राउंड और हैक विद इन्फी का फर्स्ट राउंड सेम है, इसीलिए 20 तारीख के बाद कभी भी इंटरव्यू स्टार्ट हो सकते हैं। मतलब जैसे ही आपकी जो एग्जाम खत्म होगी उस सबसे पहले Final round का रिजल्ट आ जाएगा, Final round का रिजल्ट 2-3 दिन में आ जाएगा, उसके बाद आपके इंटरव्यू कभी भी शेड्यूल हो सकते हैं क्योंकि एडवांटेज राउंड 5, 7 और 9 मई को है। तो, ए, इंटरव्यू की भी टेंशन मत लीजिए, बहुत ही जल्दी इंटरव्यू प्रिपरेशन के बारे में बताऊंगा कि किस टाइप से आप इंटरव्यू की प्रिपरेशन कर सकते हैं। इसी के साथ साथ है क्या इंटरव्यू, आ, रिजल्ट के बाद होगा, जैसे कि when interview happen after result, मतलब मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि इंटरव्यू कब होगा रिजल्ट के बाद। जैसे मान लीजिए Final round का रिजल्ट आया, ठीक है, अगर हम एक डेट मान लेते हैं जैसे कि 23 या 24 को रिजल्ट आया, तो 26 या 27 से इंटरव्यू स्टार्ट हो जाएंगे क्योंकि 5, 7 और 9 मई को हैक विद इन्फी है, तो उसके पहले इंटरव्यू खत्म हो जाएंगे क्योंकि एडवांटेज रोल की अपॉर्चुनिटी आपको इंटरव्यू क्रैक करने के बाद ही मिलेगी, ठीक है। Cut off for final round from, uh, cut off for final round from coding MCQ. Cut off अगर मैं आपको बताऊं तो यहाँ पे ऐसा कोई सेक्शनल कट ऑफ नहीं रहता है कि आप कोडिंग क्वेश्चन कर देते तो आप सिलेक्ट हो जाते हैं, बस इतना रहता है आपको 65% बनाने हैं, ठीक है। अब मैं आपको एक सजेशंस देना चाहूँगा यहाँ पे, वो ये सजेशन है कि एक कोडिंग क्वेश्चन के सारे टेस्ट केस चला दीजिएगा, दूसरे कोडिंग क्वेश्चन के मैक्सिमम जितने टेस्ट केस कर चला सकते हैं उतने चला दीजिएगा, और बाकी एमसीक्यू को बहुत अच्छे से कीजिएगा। एमसीक्यू का लेवल अभी भी सेम है, क्वालिफायर जैसा प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसी के साथ साथ आपको बस 65% बनाने हैं।
सेक्शन टाइमर भी आ गया कि अगर सेक्शन डिवाइड हो गए तो भी आपको टेंशन नहीं लेना और अच्छे से पेपर देना है, ठीक है दोस्तों। वेबकैम एग्जामिनेशन गाइडलाइन, वेबकैम के बारे में बताऊं तो काफ़ी सारे कैंडिडेट्स पूछ रहे थे क्या हमें थ्री आवर्स तक पूरी एग्जाम का मतलब विंडो ओपन रहनी चाहिए, जब तक आपकी एग्जाम जैसे ही कंप्लीट हो जाए, जैसे सारे टेस्ट केस आपके चल गए, उसके बाद आपके एमसीक्यू चल गए, आप फाइनल सबमिट कर सकते हैं। और एक और बात, कोड को कितनी बार सबमिट कर सकते हैं, ठीक है, कोड को आप बार बार सबमिट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे आपने कुछ चेंजेस करे, कोड को सबमिट करा, आपके टेस्ट केस रन हुए, जब आपके सारे टेस्ट केस चल जाए या एक दो छूट जाए और आप फिर वो नहीं हो पा रहा है, टेस्ट केस नहीं चल पा रहा है या सारे टेस्ट केस चल गए, तो जब वो आप फाइनल सबमिट करेंगे तो वो फाइनल सबमिशन हो जाएगा। एग्जामिनेशन गाइडलाइंस ऑलरेडी मैंने आपको लॉगिन डिटेल्स वाली वीडियो में बता दी है। इंपॉर्टेंट सजेशन यही देना चाहूँगा, मोटिवेशन मत लूज कीजिएगा। इसी के साथ साथ आपने प्रैक्टिस करी है, क्वालिफायर राउंड जैसे निकाला है वैसे Final round भी क्रैक करना है, ठीक है दोस्तों। इसी के साथ साथ आपको कुछ भी डाउट आ रहा है इन दो दिन में आप पूछ सकते हैं। और कल हमारे चैनल पे शाम को आठ बजे एक लाइव सेशन है InfyTQ final round से रिलेटेड, उसमें मुझे आप सभी का सपोर्ट चाहिए। इसी के साथ साथ आप उस सेशन को ज्वाइन कीजिएगा, क्योंकि उसमें आप अपने लाइव जो डाउट पूछेंगे मैं वहीं के वहीं आपके जितने भी डाउट्स हैं सब क्लियर कर दूंगा। इसी के साथ साथ गुड न्यूज़ ये है फ्रेशर्स बैच के लिए कि अभी हमने आज सुबह मैंने पेपर में ये पढ़ा था, मीन्स कि infosys कंपनी का जो शेयर है वो काफ़ी हाई हो चुका है। इसी के साथ साथ infosys फ्रेशर्स बैच को बहुत जल्दी हायर करने वाली है और ज़्यादा फ्रेशर्स को हायर करने वाले infosys इस बार। तो इस टाइप से मैंने एक न्यूज़ पढ़ी थी, वो न्यूज़ भी जेन्युइन है दोस्तों। इसी के साथ साथ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये एक बहुत ही अच्छी न्यूज़ है। हो सकता है कि आगे एग्ज़ाम वापस हो जाए, क्योंकि हमारे टाइम तो नहीं हुई थी पर आप सभी के लिए हो गई तो बहुत अच्छी बात रहेगी। जैसे ही कोई अपडेट आएगा मैं आपको चैनल पे सबसे पहले अपडेट दूंगा और बहुत अच्छे से बताऊंगा कि किस टाइप से आप एग्जाम क्रैक कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। इसी के साथ साथ ये वीडियो हमारा लास्ट पार्ट है Final round से रिलेटेड। कल हमारी सिर्फ आखिरी एक लाइव सेशन सीरीज आएगी, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। इसी के साथ साथ कोई भी डाउट है comment section में आप पूछ सकते हैं Final round से रिलेटेड। दो दिन बचे, अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए। Best of luck for exam. Thanks for watching the video.